Hello students, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों के दिल्ली D.El.Ed और डीपीएससी की Form Filling स्टार्ट हो चुकी है और आप लोगों की Form Filling की जो लास्ट डेट है वो है फिफ्टींथ मई। तो पंद्रह मई तक आप SCERT की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को फिल कर सकते हो। आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है, अपने मोबाइल से आप कैसे D.El.Ed और डीपीएससी के लिए अप्लाई कर सकते हो, वो मैंने वीडियो बनाई हुई है। उस वीडियो को देख के आप इजीली अपने मोबाइल से दिल्ली D.El.Ed और डीपीएससी के फॉर्म को फिल कर सकते हो। वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम बेसिकली बात करने वाले हैं उन कैंडिडेट्स के बारे में जो अभी GRADUATION में हैं या D.El.Ed के साथ में GRADUATION करना चाहते हैं। तो उनके लिए ये वीडियो है, क्या वो D.El.Ed के साथ में GRADUATION कर सकते हैं, क्या वो वैलिड माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, उस सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अगर हम ऑफिशियली देखें कि D.El.Ed के साथ में GRADUATION करना वैलिड है या नहीं, तो इसका आंसर है नहीं। अगर आप D.El.Ed के प्रोस्पेक्टस को देखते हो, वहाँ पे पेज नंबर 17 पर आप देखना, साफ-साफ आपका लिखा गया है कि D.El.Ed के साथ में आप कोई भी अदर कोर्स नहीं कर सकते हो, चाहे वो रेगुलर मोड में हो, कोरस्पॉन्डेंस हो या पार्ट टाइम हो। मतलब रेगुलर और ओपन से आप किसी भी तरह से D.El.Ed के साथ में GRADUATION या कोई भी अदर कोर्स नहीं कर सकते हो। बट अगर आप किसी भी DIET में जाकर देखोगे तो मोर देन 50% स्टूडेंट्स जो हैं D.El.Ed के साथ में अपनी GRADUATION कर रहे होते हैं। अब उनकी GRADUATION वैलिड है या नहीं वो मैं आपको बता देता हूँ। वो एक तरह से वैलिड मानी जाएगी अगर वो साथ में दोनों चीज़ों को ना दिखाएं तो। जैसे हमारा DSSB है और KVS है, वहाँ PRT के लिए अगर आप अप्लाई करते हो प्राइमरी टीचर के लिए, तो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है कि आपकी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, मिनिमम 50% मार्क्स, आपकी D.El.Ed होनी चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स, और आपका सीटेट पेपर 1 पास होना चाहिए। ये आपका क्राइटेरिया होता है। वहाँ पे GRADUATION आपसे नहीं मांगी जाती है, ना ही DSSB में, ना ही KVS में और ना ही BPSC में, ठीक है। इन तीनों में आपकी GRADUATION नहीं मांगी जाती है और रीट में भी आपकी जो है GRADUATION नहीं मांगी जाती है PRT के लिए। तो वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो और वहाँ पे जो है आपको अपनी D.El.Ed के साथ में GRADUATION नहीं दिखानी है। वहाँ पे आपको शो ही नहीं करना है कि आपने GRADUATION भी की हुई है, ठीक है। आपको दिखाना है कि मैंने ट्वेल्थ की है, D.El.Ed की है और सीटेट पेपर 1 पास किया है। वहाँ पे आपको ये नहीं दिखाना है कि मैंने GRADUATION भी की हुई है। और जहाँ पे आप GRADUATION के बेस पे जॉब लोगे, जैसे आप CGL का एग्ज़ाम दोगे या GRADUATION लेवल पे किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम को आप दोगे, वहाँ पे आपको ये नहीं दिखाना है कि आपने साथ में जो है D.El.Ed किया है, ठीक है, इसके साथ में आपने D.El.Ed किया है। तो दोनों को कभी भी आपको साथ में नहीं दिखाना है, तो आपका जो है वैलिड माना जाएगा। अब इसके जो बेनिफिट्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो आपके टाइम बचता है। अगर आप GRADUATION करने बैठोगे, पहले 3 साल आप GRADUATION में दोगे, देन उसके बाद में आप 2 साल D.El.Ed में दोगे, तो आपके लगभग 5 साल चले जाएंगे। तो 3 साल तो आपके वो वेस्ट हो गए, ठीक है। और जो हमारी PRT की वैकेंसीज होती हैं, जैसे DSSB में हमारा एज लिमिट जो है 30 ईयर्स है, और 30 साल तक का जो है कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है DSSB PRT के लिए।
अब तीन साल वहाँ पे आपके वेस्ट हो गए और वैकेंसीज जो है काफ़ी लेट आती हैं, काफ़ी काफ़ी टाइम में आती हैं, दो साल तीन साल ऐसे गैप में आती हैं, ठीक है। तो उस कैंडिडेट की एक एक बार दो बार की वैकेंसीज तो हाथ से चली जाएंगी, उसके बाद काफ़ी कम चांसेस बचते हैं, ठीक है। तो अगर आप d.El.Ed साथ में करते हो तो ये आपको बेनिफिट होगा कि आपका टाइम बचेगा, ठीक है। और इसके डीमेरिट्स अगर देखते हैं तो ये हैं आपके, इसमें नुकसान आपको ये देखने को मिलेगा, अगर आप प्रमोशन करते हो, DSSSB में हमारी दस साल के बाद में प्रमोशन मिलती है, ठीक है, PRT से TGT के लिए प्रमोशन मिलती है दस साल के बाद में, तो वहाँ पे आपको दोबारा से GRADUATION करके वो दिखानी होगी, ये वाली GRADUATION सेम ड्यूरेशन की आपकी GRADUATION नहीं चलेगी, वहाँ पे फिर दोबारा से आपको GRADUATION करनी होगी और वो वाली GRADUATION दिखा के आपको जो है प्रमोशन लेनी होगी। अगर आप सेम GRADUATION दिखाते हो सेम ड्यूरेशन में कि आपने d.el.ed और GRADUATION साथ में किए, तो वहाँ पे आप फंस सकते हो, ठीक है। और जो है KVS में भी ऐसे ही प्रमोशन आप नहीं ले पाओगे, KVS में तीन पाँच साल के बाद में प्रमोशन मिलती है वो एग्ज़ाम देके, ठीक है। देन और बात कर लें यूपी में जो एग्ज़ाम होता है, यूपी की जो PRT की वैकेंसी आती है, प्राइमरी टीचर की वैकेंसी, वहाँ पे GRADUATION मांगते हैं, तो वो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे अगर आप d.El.Ed के साथ में GRADUATION करते हो तो, तो वहाँ पे आप एलिजिबल नहीं हो। और साथ ही में चंडीगढ़ में भी जो है d.El.Ed की जो वैकेंसीज आती हैं PRT की, ठीक है, प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसीज आती हैं उसमें GRADUATION मांगते हैं वो लोग, और आपकी GRADUATION जो है अलग ड्यूरेशन में होनी चाहिए, यानी आपकी d.el.ed अलग टाइम पीरियड में होनी चाहिए और जो है आपकी GRADUATION अलग टाइम पीरियड में होनी चाहिए, ठीक है। तो आप, आप समझ गए होंगे कि आपको d.el.ed करनी है साथ में या नहीं करनी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.